नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज जिस विषय पर हमारी चर्चा है ये ज्योतिष का एक बेहद गूढ़ रहस्य है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में वैसे तो प्रत्येक भाव और प्रत्येक भाव के भावेश अपने आप में बेहद खास हैं, लेकिन उनमें भी लग्नेश सबसे ज्यादा खास है, क्योंकि दूल्हा है लग्नेश, बाकी तो सब बाराती हैं। अब लग्नेश का प्रत्येक अंश अपने आप में मायने रखता है। आज तीन ऐसे अंशों की चर्चा मैं लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं, जिसे जानना, जिसे समझना इसलिए भी आवश्यक है कि इसे अगर आप समझ लेते हैं तो ये समझ सकेंगे कि ज्योतिष कितना गहरा, कितना गंभीर विषय है। चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं। कार्यक्रम छोटा लेकिन बेहद ज्ञानवर्धक है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में लग्नेश यदि सात अंश पर हो, याद रखिए कि सात अंश, पांच कला, दस कला, पंद्रह कला, वो सात अंश में ही गिना जाएगा। यदि सात अंश पर स्थित हो तो समझ लीजिए कि ये वैवाहिक और साझेदारी, ये जो दोनों रिश्ते हैं उसको अस्थिर कर सकते हैं। बहुत ध्यान से सुनिए, जरूरी नहीं है कि लग्नेश की दृष्टि सप्तम पर पड़ रही हो, लेकिन सात अंश पर, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि यदि लग्नेश कुंडली में सातवें अंश पर हो तो ये जातक के वैवाहिक जीवन में अस्थिरता का सामना करने के लिए बाध्य कर सकता है, अथवा जन्म कुंडली में दाम्पत्य जीवन लाख खराब हो, दाम्पत्य जीवन को सुखद भी बना सकता है। कैसे? प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में यदि लग्नेश पीड़ित अवस्था में अथवा किसी भी तरह से पीड़ित होकर के पापग्रह से दृष्टियुत या पाप मध्यत्व के स्थिति में सात अंश पर हो, तो जातक जब भी किसी के साथ साझेदारी करेगा, साझेदारी में कोई कार्य करेगा, उसको बार बार गलत फहमियां उत्पन्न होंगी, विवाद उत्पन्न होगा और उसकी साझेदारी नहीं चल पाएगी। प्रिय दर्शकों, सातवें अंश पर लग्नेश को विशेष शुक्र की ऊर्जा मिल जाती है। ये यूं समझ लीजिए कि ये सातवां अंश शुक्र की ऊर्जा से जुड़ा हुआ है।
जो वैवाहिक जीवन और साझेदारी का कारक होता है। अब इस अंश पर यदि ग्रह लग्नेश पीड़ित हो तो सबसे ज्यादा साझेदारी और दाम्पत्य खराब होगा। और अगर सात अंश पर आपकी कुंडली में आपका लग्नेश शुभ ग्रह से दृष्ट है, शुभ ग्रह से युक्त अथवा किसी शुभ भाव में बैठा है, तो जन्म कुंडली में यदि कई बार ऐसी कुंडलियां देखने में आती है जहां दाम्पत्य जीवन में परेशानी तो साफ दिखाई पड़ती है, फिर भी उनका दाम्पत्य जीवन चलता रहता है, तो इस अंश पर वैवाहिक जीवन को सुखद बना देता है, वैवाहिक जीवन में किसी भी तरह की परेशानियां नहीं आने देता। बल्कि अगर अब देखिए सप्तम भाव पीड़ित होगा तो उसके चलते कुछ ना कुछ जातक के जीवन काल में परेशानियां उत्पन्न होंगी, लेकिन दंपति के बीच आपस में ऐसा प्रेम उत्पन्न हो जाएगा जिसके चलते वो दिखाने के लिए लड़ भी जाएं, कई बार वो लड़ेंगे भी, लेकिन फिर भी अपने दाम्पत्य जीवन को बचा ही लेते हैं। अब मान लीजिए कि आपकी कुंडली में लग्नेश सात अंश पर हैं और पीड़ित हैं, तो क्या करें, क्योंकि इसके चलते आपका दाम्पत्य और इसके चलते आपका साझेदारी का काम बार-बार डिस्टर्ब होगा। मां लक्ष्मी की विशेष रूप से शुक्रवार के दिन पूजा करिए और गुलाब पुष्प उनको अर्पित करिए। ओम ह्रीम श्रीम, ये मंत्र हमेशा मैं बताया करता हूं, महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का ओम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करिए। इससे चाहे वो वैवाहिक संबंध हो या किसी भी तरह का पार्टनरशिप वाला संबंध हो, उसमें गलतफहमी उत्पन्न हो रही है, मतभेद या परेशानी उत्पन्न हो रही है, वो दूर हो जाएगा। प्रिय दर्शकों, लग्नेश यदि कुंडली में 19 अंश पर स्थित हो, फिर दोहरा देता हूं कि 19 अंश 10 कला, 19 अंश 5 कला, 19 अंश 2 कला, 19 अंश 20 25 50 कला, 19 अंश में ही गिना जाएगा। यह अचानक यात्रा स्थान परिवर्तन को प्रदर्शित करता है, यानी ऐसे जातक के जीवन काल में आकस्मिक घटनाएं बार-बार होती रहेंगी। फिर से सुनिए और समझ लीजिए, यदि लग्नेश 19 अंश पर स्थित हो तो ऐसे जातक को जीवन काल में अचानक बार-बार यात्राएं करनी पड़ सकती हैं। ऐसी स्थिति में जातक का जो करियर है वो सदैव निवास स्थान से दूर होता रहेगा और बार-बार बदलता रहेगा, ये इस बात का संकेत है। 19वें अंश पर राहु की ऊर्जा एक्टिव होती है, 19वें अंश पर राहु की ऊर्जा एक्टिव होती है। अब यहां भी समझने की आवश्यकता है, अगर 19 अंश पर आपके लग्नेश शुभ ग्रह से दृष्ट, अब देखिए चूंकि ये रिश्ता नहीं है, यहां पर 19 अंश पर लग्नेश में रिश्ता नहीं जुड़ा हुआ है, यहां आपका कार्यक्षेत्र जुड़ा हुआ है। तो ऐसे लग्नेश पापग्रह से दृष्ट हो, युत हो या शुभ ग्रह से दृष्ट हो, युत हो, ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। हां, थोड़ा प्रभाव पड़ेगा, कार्यक्षेत्र में कई बार आप राजनीति का शिकार हो जाएंगे, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्नीस, उन्नीस अंश पर यदि आपके लग्नेश हैं तो ये जीवन काल में जातक के कई बार अस्थिरता उत्पन्न करेगा। लेकिन अब ऐसी स्थिति में राहु भी आपकी कुंडली में मजबूत अवस्था में है, लग्नेश अच्छी स्थिति में है, शुभ ग्रहों से दृष्ट बली है, तो ये जितनी भी अनिश्चितताएं आपके जीवन काल में, आपके करियर में उत्पन्न होंगी, असल में इसका परिणाम, अंतिम परिणति आप देखें तो आपके पक्ष में होगा। यानी बार-बार जब आपका परिवर्तन होगा तो इस परिवर्तन में आपको नए अवसर मिलेंगे। ऐसे अवसर कि अभी आप सामान्य पद पर थे, आपको उठा करके ऊंचा पहुंचा देगा। आप आजमा करके देख लीजिए। 19 अंश याद रखिएगा। अब दो चार कला विकला में आगे हो उससे कोई मतलब नहीं है, 20वां अंश नहीं होना चाहिए, 19 अंश पर है तो आप राहु की ऊर्जा आपके लग्नेश को प्रभावित कर रही है, इस, इसी ऊर्जा से आपका लग्नेश प्रभावित हो रहा है। फलतः अपने जीवन काल में जब जब आपको परिवर्तन, अनिश्चितताओं का दौर देखने को मिलेगा, आप घबराइए मत। अगर बली स्थिति में आपके लग्नेश हैं और राहु भी अच्छी स्थिति में दिखाई पड़ रहा है तो ये परिवर्तन आपको जबरदस्त फायदा देगा। और अगर कहीं आपके राहु भी ऐसी स्थिति में है कि नीच राशि में बैठे हुए हैं अथवा आपके लग्नेश पीड़ित हो रहे हैं, तब आपको फिर दिक्कत होगी। जब जब परिवर्तन होगा, पहले तो आपको परेशान करेगा, एक तो आपको घर के करीब नहीं रहने देगा और ऊपर से कार्यक्षेत्र में आप जहां भी जाएं वहां परेशान होंगे। कई बार इंसान ये सोच करके बाहर रह लेता है कि चलो जाने दो, शांति से अगर काम चल रहा है तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन आप एक तो घर से दूर जाइए बार बार और वहां भी जाकर के परेशान रहिए तो दिक्कत होगी। ओम हम हनुमते नमः, इस मंत्र का जप, हनुमान जी की आराधना, हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाइए शनिवार और मंगलवार को, फायदा मिलेगा। और यात्रा इत्यादि अगर कब इसको करना है, अगर आपका राहु वैसे ही ठीक है, लग्नेश ठीक है, तो आपको क्यों करना, आपके लिए तो फायदेमंद है। फिर भी आप हनुमान जी की आराधना कर सकते हैं, पीड़ित है तो करना है। और जब यात्रा इत्यादि करिए तो बहुत सावधानी बरतिए। एक और अंश बता रहा हूं आज, तीन अंशों की चर्चा जो कि बेहद अद्भुत मुझे लगा, तो मैं कहा आपको ये जरूर जानकारी देनी चाहिए। तेईसवां अंश, प्रिय दर्शकों, यह स्थिति भी अपने आप में बड़ा अद्भुत है। तेईसवें अंश पर यदि कुंडली में लग्नेश हैं तो आप यूं समझ लीजिए आपका एक ऐसा दरवाजा खुला हुआ है जो बाकियों का नहीं खुला। यह है गुप्त ज्ञान का दरवाजा, यह है रहस्यों में रुचि जागृत कराने वाला दरवाजा। यदि आपके लग्नेश 23 अंश पर स्थित हैं तो ये जातक को गुप्त ज्ञान, आध्यात्मिक और रहस्यमयी जो विषय है उसमें गहरी रुचि उत्पन्न करा देगा, कोई भी लग्नेश हो। क्यों? इस क्यों का जवाब अब आपको मिल जाएगा। ऐसी स्थिति में जातक आध्यात्मिक जितने भी गूढ़ विषय हैं उनके अध्ययन की ओर अनायास आकर्षित हो जाता है, क्योंकि 23वें अंश पर केतु की ऊर्जा जुड़ी होती है। कितना रहस्यमय और कितना गहरा विषय है, ये केवल लग्नेश की चर्चा चल रही है। मैं मैं आपको बताऊं कि जन्म कुंडली में प्रत्येक भाव और प्रत्येक भावेश जब किसी अंश पर होते हैं तो वो किसी न किसी की ऊर्जा से जुड़े होते हैं। तेईसवें अंश पर ग्रह, विशेषकर लग्नेश, केतु की ऊर्जा से जुड़ा है, आपके व्यक्तित्व की चर्चा चल रही है, तो ऐसे जातक तंत्र मंत्र गूढ़ विषयों की तरफ अनायास आकर्षित होंगे। ऐसे जातकों के जीवन काल में जो आध्यात्मिक अनुभव है उनको जैसे बैठे बिठाए कई बार प्राप्त हो जाएगा।
वो आध्यात्मिक जो गहराई है, आम लोगों को पहुंच पाना जिसमें बहुत कठिन महसूस होता होगा, आप बहुत आसानी से उससे जुड़ जाएंगे, उसको समझने लगेंगे, उसको प्राप्त कर लेंगे। आपकी कुंडली में है तो आजमा करके देखिए। और मैं कमाल की एक बात बताता हूं कि जितनी भी कुंडलियों में देखने को मिलेगा ऐसा रिजल्ट हो सकता है। आपकी कुंडली में केतु अगर मजबूत स्थिति में है, आपकी कुंडली, अच्छा यहां यह भी समझना है कि मान लीजिए इसी अंश पर आपके लग्नेश देवगुरु बृहस्पति बनते हैं और वो हैं, तब तब तो ये चीजें आपके अंदर खूब भर भर के होंगी। तब फिर आप अपने घर वाले आपसे परेशान आपके होंगे कि जब देखो ये पूजा पाठ में घुसे रहते हैं, कुछ नहीं मतलब है इनको पूजा पाठ में समय निकालना, अपने चल दिए मंदिर में जाके बैठे हुए हैं। फिर भी अब ऐसी स्थिति में कई बार मान लिया जाए कि केतु आपकी कुंडली में पीड़ित स्थिति में है, लग्नेश कमजोर हैं। हमेशा याद रखिए कि लग्नेश के साथ आपके व्यक्तित्व को जोड़ा जोड़ा जा रहा है। मान लिया जाए लग्नेश आपके पीड़ित है और तेईस अंश पर है, तब तो केतु की ऊर्जा जो उनको सक्रिय करेगी वो असल में गलत दिशा की ओर ले जाएगा। कैसे? तो आप झूठ मूठ गलत जो पाखंडी लोग हैं आपको तंत्र मंत्र का बहाना देकर के आपके पैसे ठगेंगे, गलत दिशा में आपको ले जाएंगे। कोई आपको बता देगा फलाने बाबा से जुड़ जाइए, उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं इत्यादि, गलत दिशा। लेकिन वही केतु अच्छी स्थिति में है, आपके लग्नेश मजबूत स्थिति में है, तो फिर आपको सचमुच केवल रुचि नहीं होगी, वरन ऐसे लोग भी आपको प्राप्त होंगे जो साधना की गहराई की ओर आपको लेकर के जाएं। पीड़ित हैं तो भैरव जी की आराधना आप करिए, भैरव बाबा की आराधना विशेष रूप से करिए, काले कुत्ते को भोजन कराइए, भैरव जी के मंदिर में जाकर के उनका दर्शन करिए और केतु को भी बलि करिए। ओम केम केतवे नमः इस मंत्र का भी जप करना आपके लिए फायदेमंद होगा, इससे केतु संतुलित होगा और आपका जो गुप्त ज्ञान है वो सकारात्मक परिणाम आपको देने लगेगा। तो ये तीनों ही अंश पर जाहिर सी बात है सबके नहीं होंगे, मैं जानता हूं, लेकिन जिनके हैं वो आजमा लीजिए, आपको तुरंत इसका प्रभाव दिखाई पड़ जाएगा। पड़ता होगा, आपने ध्यान नहीं दिया होगा, आज आजमा लीजिए। आशा करता हूं ये ज्ञान आज आपके लिए एक नया विषय जो आपको लेकर के मैं आपके सम्मुख आया, आपको आनंद दिया होगा। इस विषय पर आगे भी चर्चा कभी भविष्य में होगी, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।